हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम बना रहे हैं करेला की बिल्कुल नई रेसिपी। जब इस तरीके से आप करेला बनाएंगे तो करेला बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा और बच्चे बड़े सभी काफ़ी पसंद से खाएंगे। बिल्कुल नई रेसिपी है, बिना स्किप किए हुए आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखें। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, share करें। तो चलिए बनाते हैं करेला की इस नई रेसिपी को। यहाँ मैंने लिया है 500 ग्राम करेला। इसे हम अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लेंगे। उसके बाद या आप चाकू की मदद से इसे गोल या लंबा किसी भी साइज़ में काट लें। उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चार चम्मच बेसन, एक चम्मच मलाई या आप इसकी जगह दही भी ले सकते हैं, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच मैगी मसाला। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मिला लेना है। अगर आपका मसाला इसमें बेसन सूखा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालें, बहुत ही थोड़ा सा डालें और इसे इस तरीके से मिला लें और ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ दें। मसाला हमारा करेला में अच्छी तरह से मिल गया है। गैस पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें डाला है सरसों तेल। तेल हमें तेज़ आंच पर रखना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे करेला। करेला को एक बार पलटने तक हम इसे तेज़ आंच पर ही फ्राई करेंगे। जब हम इसे एक बार पलट लेंगे तब इसका फ्लेम हम करेंगे लो और लो फ्लेम पर इसे हम फ्राई करेंगे। इससे हमारा तेल भी बहुत ही कम लगेगा और करेला भी अंदर से क्रिस्प हो जाएगा। यह रेसिपी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, तो प्लीज़ आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। करेला हमारा दोनों तरफ से अब फ्राई हो गया है। अब हम इसका तेल साइड करके इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो हमारा क्रिस्पी करेला बनकर तैयार हो गया है। यह बहुत ही नई रेसिपी है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।